हे हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग msc 1st semester subject है इनवर्टिब्रेट का टॉपिक देखने वाले हैं। तो टॉपिक का नाम है primitive nervous system Coelenterata. तो टॉपिक में आने से पहले मैं आपको सिंपल भाषा में एक्सप्लेन करना चाहती हूँ कि primitive nervous system होता क्या है। प्रिमिटिव का मीनिंग होता है सबसे पहले। सबसे पहले nervous system किस में देखा गया? हाइड्रा में, जो Coelenterata के अंतर्गत आता है। सबसे पहले nervous system hydra में देखा गया और जो हाइड्रा होता है वो फाइलम निडेरिया से बिलोंग करता है। इसमें सबसे पहले ट्रू और सबसे सिंपल टाइप का nervous system देखा गया, इसलिए इसको primitive nervous system बोला जाता है। तो देखते हैं साइनोप्सिस। साइनोप्सिस में है introduction, classification, general characters, classification of Coelenterata, nervous system in Coelenterata, hydra, conclusion, reference. तो सबसे पहले हम लोग इसमें देखेंगे इंट्रोडक्शन। ये नोट्स थोड़ा पुराना हो गया है, तो अगर कहीं पे कुछ लिखा हुआ दिख जाए तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि मैं पढ़ते पढ़ते मेरा आदत है कि मैं नोट्स में जो कुछ भी ट्रिक, ट्रिक बेस पे मैं याद करती हूँ तो ट्रिक विक भी रहता है तो उसको मैं लिख देती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग कुछ भी लिखा रहेगा उसको इग्नोर कीजिएगा। तो पहला में देखते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन। फाइलम Coelenterata में उन फाइलम को रखा गया है जिनका शारीरिक संगठन कोशिकीय या ऊतकीय प्रकार का होता है। ऐसे जंतु होते हैं जिनकी देह गुहा खोखली पाई जाती है तथा इसके साथ ही इनकी देह गुहा में विशेष प्रकार की संरचना दंश कोशिकाएं भी उपस्थित होती है, जो फाइलम Coelenterata के प्रमुख लक्षण हैं। इनकी शरीर की दीवार कोशिकाओं की दो परतों से बनी होती है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। जो बाहरी वाला लेयर होता है उसको एक्टोडर्म बोलते हैं और जो अंदर वाला लेयर होता है उसको एंडोडर्म बोलते हैं। अब हम लोग इसमें देखते हैं क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन में है किंगडम में है एनिमल, फाइलम है Coelenterata और निडेरिया, क्लास है इसमें हाइड्रोजोआ, ऑर्डर है हाइड-, हाइड्रोआइडा और जीनस है हाइड्रा। थर्ड में हम लोग देखते हैं जनरल कैरेक्टर्स। जो हाइड्रा होता है उसके जनरल कैरेक्टर्स क्या-क्या हैं। पहला है समुद्री जल में, अलवणीय जल में तथा अधिकतर समुद्रवासी होते हैं। हाइड्रा समुद्र में पाया जाता है इसलिए इस बोला गया है। फिर है यह सबसे सिंपलेस्ट मेटोजोअन होते हैं। इसका नाम Coelenterata इसलिए पड़ा क्योंकि इसके अंदर एक कैविटी पाई जाती है जिसे सिलेंट्रॉन कहते हैं। इन्हें निडेरिया भी कहते हैं। इन्हें निडेरिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके पास दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं। निडिल के जैसे दंश कोशिकाएं पाई जाती है इसलिए इसे निडेरिया बोलते हैं, जिनका नाम निडोसाइट सेल कहते हैं। जो दंश कोशिकाएं जो निडिल के समान कोशिकाएं होती है उसको निडोसाइट बोलते हैं। ये टिश्यू लेवल और ये टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। ये डिप्लोब्लास्टिक है, दो लेयर पाई जाती है, एक्टोडर्मा और एंडोडर्मा। फिर है इनमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, उत्सर्जन, श्वसन या परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है। इनमें मेटाजेनेसिस पाया जाता है, रेडियल सिमिलरिटी पाई जाती है। किसी भी अक्ष पर काटने पर दो बराबर भागों में बटी होती है, इसको हम लोग रेडियल सिमेट्री बोलते हैं। ठीक, फोर्थ है इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ Coelenterata. जीवन चक्र में पाई जाने वाली मेड्यूसा या पॉलिप अवस्था के आधार पर संघ Coelenterata को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। कौन कौन से तीन वर्गों में? पहला है हाइड्रोजोआ, दूसरा है स्काइफोजोआ और तीसरा है एंथोजोआ। तो इसको मैं ऐसे याद की थी ट्रिक बेस पे, हाइड्रो, स्काइफो, एंथो, तीनों का जो फर्स्ट फर्स्ट वाला पार्ट है उसको मैं ट्रिक बनाई थी और इसको याद की थी। तो आप लोग चाहें तो आप लोग ट्रिक बेस पर भी याद कर सकते हैं। ट्रिक से याद करने से क्या होता है, जल्दी भूलते नहीं हैं। तो पहला देखते हैं हाइड्रोजोआ। हाइड्रोजोआ अलवणीय व समुद्री जल में पाया जाता है, पीढ़ी का एकांतरण पाया जाता है, मेटाजेनेसिस, पॉलिप व मेड्यूसा दोनों अवस्था में पाई जाती है। एग्जाम्पल है इसका हाइड्रा। दूसरा है स्काइफोजोआ, समुद्री जल में पाए जाते हैं, इनमें पीढ़ी का एकांतरण नहीं पाया जाता है, पॉलिप व मेड्यूसा अवस्था नहीं पाई जाती है। इसका एग्जाम्पल है ऑरेलिया। ऑरेलिया एक प्रकार का शैवाल है जो समुद्र में पाया जाता है। तीसरा है एंथोजोआ, समुद्री जल में ही पाए जाते हैं, इसमें भी पीढ़ी का एकांतरण नहीं पाया जाता है, पॉलिप व मेड्यूसा अवस्था नहीं पाई जाती है। एग्जाम्पल है इसमें गॉर्गोनिया मेट्रीडियम। अब हम लोग देखेंगे fifth nervous system in hydra. Hydra Cnidaria संघ का जंतु है। इस जलीय जंतु का आकार कुछ मिलीमीटर का होता है। हाइड्रा का नर्वस सिस्टम न्यूरॉन सेल से मिलकर बना होता है। ये न्यूरॉन या नर्व सेल एक नेट के फॉर्म में पाया जाता है। इनमें कोई भी सेंट्रलाइजेशन नहीं होता। सेंट्रलाइजेशन मतलब कोई भी ऐसा पॉइंट नज़र नहीं आता जहाँ पर नर्वस इकट्ठे होकर ब्रेन या सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाते हों। तो इस तरह के नर्वस सिस्टम को हम डिफ्यूज नर्वस सिस्टम कहते हैं। फोर्थ पॉइंट है नर्वस सिस्टम का कार्य मैसेज को रिसीव करना होता है इंटरनल या एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से। चूँकि हाइड्रा का नर्वस सिस्टम नेट के फॉर्म में होता है तो सारे मैसेज को भेज दिया जाता है सारे डायरेक्शन में, ताकि जो ऑर्गेनिज्म है वो कोई रिस्पॉन्स ना करें। सिक्स है चूँकि हाइड्रा में पहले जो रिस्पॉन्स होगा वो स्लो होगा, उसकी वजह से यह है कि सॉरी, उसकी वजह यह है कि जो नर्वस सिस्टम है, जब एक नर्वस दूसरे नर्वस सेल से मिलता है तो साइनिप्स का निर्माण होता है। साइनिप्स क्या होता है? साइनिप्स की वजह से वहाँ पर ट्रांसमिशन थोड़ा स्लो होता है। जब एक नर्वस सिस्टम दूसरे नर्वस सिस्टम से जोड़ते हैं तो जो जॉइंट वाला पार्ट होता है उसको हम लोग सिनेप्स बोलते हैं या फिर साइनेप्स बोलते हैं। फिर उसके बाद उसको पूरे बॉडी में फर्दर आगे भेज दिया जाता है। इनमें टू टाइप्स के नर्वस सेल पाए जाते हैं जिन्हें बाईपोलर एंड मल्टीपोलर कहते हैं। ये हाइड्रा का सिंपल सा डायग्राम है और ये जो नेट के फॉर्म में पाया जाता है वो नर्वस सेल है। डायग्राम आप लोग गेट कीजिएगा। अब सिक्स में है कंक्लूजन। Coelenterata के एनिमल में केवल खोखली गुहा वाले एनिमल ही पाए जाते हैं और इनका स्ट्रक्चर नर्व नेट ज़्यादा होता है और डिफ्यूज के थ्रू प्रोसेस होती है। इसमें बाईपोलर एंड मल्टीपोलर होते हैं। इनमें हाइड्रा में नर्वस सेल नेट के फॉर्म में पूरी बॉडी में फैला रहता है। सेवन्थ है इसमें रेफरेंस इंट्रोडक्शन है इसमें invertebrate zoology by R L Kotpal और बाई नेट। तो अगर वीडियो अच्छा लगा होगा या फिर मेरा नोट्स अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।